हेलो दोस्तों, आज है 28 जनवरी 2022 और 28 जनवरी 2022 से जितने भी हरियाणा करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद हरियाणा जीके। और लास्ट में आपके लिए हरियाणा जीके का टेस्ट भी है, आप उसे देखकर जरूर देखें। और आप इस करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन करके वहां से भी ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस खिलाड़ी को परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नीरज चोपड़ा को यह मेडल मिला है। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले नीरज चोपड़ा को परम विशिष्ट सेवा मेडल देने की घोषणा की है, क्योंकि नीरज चोपड़ा चार राजपुताना राइफल में नायब सूबेदार। दोस्तों ये भी आपको नोट कर लेना है। अब नीरज चोपड़ा के बारे में और जान लेते हैं। इनका संबंध है पानीपत के खंडरा गांव से। इनका जन्म हुआ था 24 दिसंबर उन्नीस सौ सतानवे को और ये जैवलिन थ्रो या फिर भाला फेंक खेल से संबंध रखते हैं। अर्जुन अवार्ड मिल चुका 2018 में। और जान लेते हैं, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिल चुका 2021 में और पद्मश्री मिला दोस्तों हाल ही में 2022 में। और दोस्तों बात हुई थी साथ ही साथ वशिष्ठ मेडल की, तो उससे संबंधित भी एक पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही में हिसार जिले के एयर मार्शल सुरेंद्र कुमार गोटिया को भी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने परम विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया था। क्वेश्चन नंबर दो है, गणतंत्र दिवस पर हरियाणा के कितने गांवों को म्हारा गांव जगमग गांव योजना में शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो बयासी गांवों को शामिल किया गया है। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। हरियाणा के बिजली मंत्री रणजीत सिंह चौधरी ने कहा है कि म्हारा गांव जगमग गांव योजना के तहत 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर बयासी और गांवों को म्हारा गांव जगमग गांव योजना में शामिल कर दिया है। और इसके साथ ही हरियाणा में पाँच हजार पाँच सौ उनहत्तर गांव में 24 घंटे बिजली आपूर्ति रहती है दोस्तों इस योजना के तहत। अब दोस्तों जिक्र हुआ था बिजली से संबंधित है, तो इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। हरियाणा विद्युत बोर्ड की स्थापना हुई थी 3 मई उन्नीस सौ सड़सठ को चंडीगढ़ में। और हरियाणा विद्युत विनियामक आयोग की स्थापना हुई थी 17 अगस्त उन्नीस सौ अठानवे में। और वर्तमान में इसका अध्यक्ष आर के पचनंदा और एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और म्हारा गांव जगमग गांव योजना की शुरुआत 1 जुलाई 2015 को कुरुक्षेत्र जिले के दयालपुर गांव से शुरू की गई थी और हरियाणा में बिजली पंचायत हिसार जिले से शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर 3 है, हरियाणा के खिलाड़ी शेफाली वर्मा ने आईसीसी टी ट्वेंटी बल्लेबाज रैंकिंग में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो पहला स्थान प्राप्त किया है। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं।
बल्लेबाज शेफाली वर्मा ने आईसीसी टी ट्वेंटी बल्लेबाज रैंकिंग में फिर से पहला स्थान हासिल कर लिया है। आईसीसी की ताज़ा जारी रैंकिंग में शेफाली वर्मा ने ऑस्ट्रेलिया की अनुभवी बल्लेबाज बेथ मूनी को पछाड़ते हुए 726 रेटिंग अंकों के साथ पहला स्थान प्राप्त किया है। अब दोस्तों शेफाली वर्मा के बारे में और जान लेते हैं। इनका जन्म हुआ था 28 जनवरी 2004 को रोहतक जिले में और शेफाली वर्मा टेस्ट मैच में डेब्यू करने वाली देश की तीसरी सबसे युवा महिला क्रिकेटर बनी थी। दोस्तों जिक्र हुआ था क्रिकेट का, तो इससे संबंधित भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। करनाल जिले के दाहा गांव में 26 एकड़ में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा वर्तमान में। दिल्ली और मोहाली के बाद यहाँ भी अंतर्राष्ट्रीय मैच हो सकेंगे। और फरीदाबाद जिले में भी ऑस्ट्रेलिया देश की तर्ज पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है। दोस्तों ये भी आपको नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा के किस जिले के मार्टिन मलिक ने एक ही दिन में छह विश्व रिकॉर्ड बनाए हैं? तो मार्टिन मलिक दोस्तों किस जिले से बिलोंग करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो सोनीपत से बिलोंग करता है। अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। सोनीपत के आठ साल के मार्टिन ने तीन मिनट में पंचिंग बैग पर 1700 पंच लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया और किक बॉक्सिंग में इतिहास रच दिया है। मार्टिन ने आठ विश्व, दो एशिया और दो इंडिया रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं और किक बॉक्सिंग में विश्व रिकॉर्ड बनाने के लिए मार्टिन को अब लंदन की संसद में मार्च में सम्मानित किया जाएगा। अब दोस्तों जिक्र हुआ था सोनीपत का, तो इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। सोनीपत जिले में लगभग 128 करोड़ रुपए की लागत से भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान बनाया जा रहा वर्तमान में। और सोनीपत जिले के गन्नौर में रेल कोच फैक्ट्री भी बनाई जा रही दोस्तों वर्तमान में। और सोनीपत जिले में हरियाणा राज्य का पहला अत्याधुनिक कचरा निस्तारण केंद्र भी स्थापित किया गया है। और सोनीपत के राय में दोस्तों देश की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग रेंज भी बनाई जाएगी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के कितने खिलाड़ियों ने गणतंत्र दिवस की झांकी में भाग लिया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो दस खिलाड़ियों ने भाग लिया था। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। हरियाणा के दस खिलाड़ियों ने गणतंत्र दिवस की झांकी में भाग लिया था, जबकि दो खिलाड़ी आंसू और अनिल कुश्ती लाइव प्रदर्शन कर रहे थे तथा कुलदीप सैनी दोस्तों हरियाणा सरकार का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। इस प्रकार दोस्तों इस परेड में इस प्रकार इस परेड में कुल व्यक्ति तेरह शामिल थे दोस्तों, लेकिन टॉप के खिलाड़ी दस थे और दो अन्य खिलाड़ी थे। अब पढ़ लेते हैं दस खिलाड़ी कौन कौन से थे। दोस्तों बजरंग पुनिया थे, कुश्ती में कैसे पदक जीत चुके हैं ओलंपिक 2020 में। रानी रामपाल थी दोस्तों, महिला हॉकी टीम की खिलाड़ी है ये, और टोक्यो ओलंपिक में चौथे स्थान पर रही थी इनकी टीम है। और तीसरा खिलाड़ी है योगेश्वर दत्त दोस्तों, कुश्ती में कांस्य पदक जीता था ओलंपिक 2012 में। चौथा खिलाड़ी दोस्तों ममता खरब दोस्तों, पूर्व हॉकी कप्तान रह चुकी है महिला टीम की और अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका उन्हें पहले। और पांचवें नंबर पर सुमित अंतिल है, पैरा एथलेटिक खिलाड़ी है, पैरालंपिक टोक्यो 2020 में स्वर्ण पदक जीत चुके हैं।
दीपक पूनिया दोस्तों टोक्यो ओलंपिक 2020 में चौथे स्थान पर रहे थे कुश्ती में। और सातवें नंबर पर हरविंद सिंह दोस्तों आर्चरी या तीरंदाजी इवेंट में टोक्यो पैरालंपिक 2020 में कांस्य पदक जीत चुके हैं। योगेश कथुनिया दोस्तों पैरा एथलेटिक खिलाड़ी है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में रजत पदक जीता था। और नौवें नंबर पर दोस्तों रामपाल है, पैरा एथलेटिक खिलाड़ी है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भाग लिया था। और दसवें नंबर पर रंजीत दोस्तों ये भी पैरा एथलीट खिलाड़ी है, 2020 में टोक्यो में भाग लिया था। जबकि दोस्तों दो खिलाड़ी आंसू और अनिल ने कुश्ती का लाइव प्रदर्शन किया था और जबकि कुलदीप सैनी ने हरियाणा सरकार का प्रतिनिधित्व किया था। क्वेश्चन नंबर छह है, हरियाणा के कितने जिलों से दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे गुजरेगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो पांच जिलों से गुजरेगा। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। हरियाणा में यह एक्सप्रेसवे झज्जर के जसौर खेड़ी गांव के निकट से शुरू होगा, उसके बाद रोहतक, सोनीपत, जींद और अंत में कैथल जिले से होकर दोस्तों ये पंजाब में मिल जाएगा। और दोस्तों अब बात हुई थी एक्सप्रेसवे से संबंधित, तो उससे संबंधित भी एक पॉइंट नोट कर सकते हैं। पूर्वी हरियाणा को पश्चिमी हरियाणा से जोड़ने के लिए डबवाली पानीपत एक्सप्रेसवे भी बनाया जाएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपका लाइक और सब्सक्राइब मेरा भी हौसला बढ़ाता है और मैं आपके लिए बढ़िया से बढ़िया वीडियो लाने की कोशिश करता हूं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।
क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस खिलाड़ी को परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला है? तो नीरज चोपड़ा का दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो है, गणतंत्र दिवस पर हरियाणा के कितने गांवों को महारा गांव जगमग गांव योजना में शामिल किया गया? तो बयासी गांव को दोस्तों। अगर आपको हरियाणा करंट अफेयर की एक या दो साल की पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक नीचे दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर नीचे आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस पर मैसेज करके भी दोस्तों आपको पीडीएफ मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के खिलाड़ी शेफाली वर्मा ने आईसीसी टी ट्वेंटी बल्लेबाज रैंकिंग में कौन सा स्थान हासिल किया? तो पहला स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले के मार्टिन मलिक ने एक ही दिन में छह विश्व रिकॉर्ड बनाए? तो सोनीपत से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के कितने खिलाड़ियों ने गणतंत्र दिवस की झांकी में भाग लिया था? तो दस खिलाड़ी थे दोस्तों, कुल तेरह व्यक्ति थे। नेक्स्ट है, हरियाणा के कितने जिलों से दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे गुजरेगा? तो पांच जिलों से गुजरेगा दोस्तों। अब साथ ही साथ हरियाणा जीके का रिवीजन भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, निर्माता निर्देशक अशोक घई हरियाणा के किस जिले से संबंध रखते हैं? तो रोहतक से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, विग्रहराज चौहान ने हरियाणा पर कब राज किया था? ग्यारह सौ इक्यावन में किया था।
नेक्स्ट है, मोहम्मद गोरी ने रोहतक पर आक्रमण कब किया था? ग्यारह सौ चौरानवे में किया था। नेक्स्ट है, पटौदी के निकट कौन सी नदी साहिबी नदी में मिल जाती? तो इंदौरी नदी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच है, कौन सी मर्दा को डाकर के नाम से जाना जाता है? तो बारी मर्दा को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छः है, कौन सा हरियाणा का सर्वप्रमुख इको पार्क बना था? तो सुल्तानपुर पक्षी विहार में दोस्तों हरियाणा का पहला इको पार्क बनाया गया था। नेक्स्ट है, राज्य में रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? तो पिंजौर में है। नेक्स्ट है, ग्रीनिंग ऑफ हरियाणा कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो वृक्षारोपण से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नौ है, राज्य का कौन सा जिला कपास उत्पादन में अग्रणी है? तो सिरसा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा के किस जिले में आंवले का उत्पादन होता है? तो सिरसा में किया जाता है। अब दोस्तों साथ ही साथ पिछली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं। ये टॉपिक बेस्ट है क्योंकि ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में इलेक्ट्रिक पार्क बनाया जाएगा? तो गुरुग्राम के सोहना में बनाया जाएगा दोस्तों, 500 एकड़ में बनाया जाएगा 300 करोड़ रुपए की लागत से। और सोहना ना मिले तो दोस्तों मेवात में भी बनाया जा सकता है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार किस स्तर पर एमएसएमई पार्क स्थापित करेगी? तो ब्लॉक स्तर पर स्थापित किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा की खिलाड़ी निशा दहिया ने सीनियर नेशनल कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता था? तो गोल्ड मेडल दोस्तों पानीपत से बिलोंग करती है, यूपी में आयोजित हुई थी ये। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य के नसीबपुर में किसकी याद में स्मारक बनाया जाएगा? तो राव तुलाराम की याद में दोस्तों मुख्यमंत्री ने इसकी घोषणा की है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस व्यक्ति को भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड का निदेशक नियुक्त किया गया है? तो राजकुमार अग्रवाल को दोस्तों फरीदाबाद से बिलोंग करते हैं ये। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस व्यक्ति को द्रोणाचार्य अवार्ड 2021 मिला है? तो आसन कुमार का दोस्तों भिवानी से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा राज्य में कब से कब तक अंत्योदय ग्रामोदय मेले लगाए गए थे पहले चरण में? तो पहला चरण शुरू हुआ था दोस्तों उनतीस नवंबर से पच्चीस दिसंबर तक है। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा के अंकुर मित्तल ने चौसठवीं राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता दोस्तों, पटियाला में आयोजित हुई थी और ये अंकुर सोनीपत से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में देश का सबसे बड़ा वेस्ट टू एनर्जी प्लांट स्थापित किया जाएगा? तो गुरुग्राम में दोस्तों। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा राज्य उपभोक्ता के अधिकारों के हनन में देश में कौन से स्थान पर है? तो छठे स्थान पर है। अब दोस्तों साथ ही साथ कल वाली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा की किस फिल्म का चयन फ्रांस के कौन से वर्ल्ड फिल्म फेस्टिवल में हुआ था? तो छाया फिल्म का चयन हुआ था।
नेक्स्ट है, 26 जनवरी गणतंत्र दिवस पर हरियाणा के किस पुलिस अधिकारी को राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला था? दो अधिकारियों को मिला था दोस्तों, ममता सिंह और सुरेंद्र वत्स को। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किस विभाग ने Nanyang Polytechnical International Republic of Singapore के साथ साइन किए हैं? तो हरियाणा विदेश सहयोग विभाग ने। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान बनाया जा रहा है वर्तमान में? तो सोनीपत में बनाया जा रहा है दोस्तों ये। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में हरियाणा सरकार ने कितने सूचना आयुक्त नियुक्त किए हैं? तो दो दोस्तों, ज्योति अरोड़ा और पंकज मेहता को। क्वेश्चन नंबर छह है, हरियाणा के कितने व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार 2022 मिला है? तो हरियाणा के पांच व्यक्तियों को मिला दोस्तों। नाम क्या उनके? तो नीरज चोपड़ा, सुमित अंतिल, ओम प्रकाश गांधी, मोतीलाल मदान और राघवेंद्र तंवर को दोस्तों। जबकि सोनू निगम को भी मिला, लेकिन बहुत से न्यूज़पेपर मैंने हरियाणा का नहीं बताया गया, तो आप सोनू निगम को भी याद रख सकते हैं। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के किस विभाग ने हरियाणा क्लीन ऑपरेशन शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पुलिस विभाग के द्वारा शुरू किया गया है। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला बस टर्मिनल बनाया जाएगा दोस्तों? अगर आपको इसका आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, और दो ऑप्शन नीचे दोस्तों ये बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और दोस्तों अगर आपको हरियाणा करंट अफेयर की एक या दो साल की पीडीएफ चाहिए तो नीचे लिंक दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।